हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार एक ही नवलाकर क्लासेस पर। तो दोस्तों, आज जो है हम लोग महिला परीक्षा परीक्षा 2021 के लिए सामान्य ज्ञान से प्रैक्टिस करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट वन है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह है और ये प्रश्न जो है आपके कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। किस तरह से आपके वर्तमान पैटर्न में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसी उसी सेक्शन को लिया गया है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है। आप सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व करिए और कितना क्वेश्चन आपसे बनते हैं जरूर कमेंट करके लिखिएगा। तो देखिए दोस्तों, बिना देरी के शुरू करेंगे। चैनल में नए हैं तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन में ऑल प्रेस करके रखिएगा। देखिए दोस्तों, एक चीज़ और मैं देखा हूँ कि कुछ जो स्टूडेंट जो है चैनल छोड़ दे रहे हैं, आपको चैनल छोड़ने की आवश्यकता नहीं है। अभी महिला परीक्षा का निकला है इसलिए महिला परीक्षा की तैयारी कराई जा रही है। इसके बाद एसएससी, पीएससी भी तैयारी कराया जाएगा और जो जो एग्जाम का आप तैयारी करते हैं सारे एग्जाम जैसे जैसे आएगा उसका तैयारी कराया जाएगा। चलिए पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही आंसर है आपका अनुच्छेद सत्रह। अनुच्छेद सत्रह से संबंधित है अस्पृश्यता का अंत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यह क्वेश्चन पूछा भी गया है आपका। चलिए नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित नगर लोथल है। तो देखिए सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित नगर लोथल है, यह जो है क्या है? तो सही आंसर है आपका बंदरगाह नगर था ये। और इसकी खोज जो है, लोथल की खोज उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी और किसने की थी? तो ये जो है एस आर राव ने की थी। किसने की थी? एस आर राव ने इसकी खोज की थी। तो देखिए इससे संबंधित आप जो है याद रखेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आपके एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ये भी क्वेश्चन आपका अभी हाल ही में पूछा गया है। देखिए ज्येष्ठ संपरीक्षक मंडी निरीक्षक का एग्जाम हुआ है, उसमें पूछा गया है। राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु भी पूछा गया था, कितनी होती है न्यूनतम आयु? तो राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु जो है पैंतीस वर्ष होती है। सही आंसर आपका सी पैंतीस वर्ष। अब चलिए देखते हैं इससे कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें और याद याद करते हैं हम लोग आ, कि किस तरह से और क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो देखिए इसमें राष्ट्रपति बनने के लिए योग्यता क्या क्या होनी चाहिए? तो पैंतीस वर्ष उम्र होनी चाहिए, आ, एक न्यूनतम आयु है। दूसरी बात है कि लोकसभा सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखनी चाहिए। तीसरी बात यह है कि नामांकन हेतु पचास प्रस्तावक और पचास अनुमोदक की आवश्यकता होती है। कार्यकाल जो होता है राष्ट्रपति का पाँच वर्ष का होता है, आप सभी जानते हैं। और ये जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, शपथ जो लेते हैं राष्ट्रपति वो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ लेते हैं। किसके? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ लेते हैं संविधान के प्रति। चलिए नेक्स्ट जो है देखते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट, अब इसी तरह देखते चलेंगे। पीडीएफ आपको चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, प्रत्यक्ष कर में शामिल है। तो प्रत्यक्ष कर में शामिल क्या क्या है? तो देखिए प्रत्यक्ष कर में शामिल है, इसमें दिया हुआ है, देख लीजिए आप लोग। तो इसका आंसर आ जाएगा आपका निगम कर। कौन सा आंसर आ जाएगा? निगम कर। ये जो है प्रत्यक्ष कर में शामिल है। और ये जो तीन ऑप्शन दिख रहा है, विक्रय कर, मनोरंजन और वैट कर, ये अप्रत्यक्ष कर है। तो प्रत्यक्ष कर में और क्या क्या आता है? निगम कर, आय कर, संपत्ति कर, संपदा कर, उपहार कर, ये सारे क्या हैं आपके प्रत्यक्ष कर में आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्वस्थ शरीर में सामान्य रक्तदाब होता है, तो स्वस्थ शरीर में सामान्य रक्तदाब कितना होता है? एक सौ बीस बटे अस्सी एम एम एच जी। यह भी क्वेश्चन पूछा गया है। जितने क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं सारे के सारे क्वेश्चन पूछा गया है, तो याद रखेंगे ये सही आंसर आपका बी। नेक्स्ट देखते हैं, सदिश राशियां नहीं है कह रहा है। देखिए क्वेश्चन आप पढ़ लेंगे, है नहीं कह रहा है, यहाँ पे नहीं है कह रहा है, तो सदिश, सदिश राशियां नहीं है, तो सदिश राशियां कौन सा नहीं है? सही आंसर है आपका चाल। बाकी ये जो है विस्थापन, वेग, त्वरण, ये क्या है? सदिश राशियां हैं। तो देखिए सदिश राशियां, अब देखते हैं सदिश राशि में क्या होता है, तो परिणाम और दिशा दोनों होता है। सदिश राशि में परिणाम और दिशा दोनों होता है, और अदिश राशि में केवल परिणाम होता है। अदिश राशि में केवल परिणाम होता है, ये याद रखेंगे आप लोग। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, भारत का उत्तरी बिंदु है, तो भारत का उत्तरी बिंदु कौन सा है? अभी आया था आपके एग्जाम में, भारत का दक्षिणतम बिंदु पूछा था, तो कहाँ है इंदिरा पॉइंट कहाँ है? तो सही आंसर आपका ये देखिए, भारत का उत्तरी बिंदु जो है ये इंदिरा कॉल है, और इंदिरा पॉइंट जो है भारत का, ये जो दिया है ना पहला, ये भारत का दक्षिणतम बिंदु है जो वृहत निकोबार द्वीप में स्थित है, और पूर्व नाम इसका पिग्मेलियन पॉइंट था। अभी जस्ट संपरीक्षक में इस एग्जाम में इसको पूछा भी गया। तो देखिए इससे क्वेश्चन बन सकते हैं, उत्तरी बिंदु कौन सा है, तो उत्तरी बिंदु है इंदिरा कॉल, तो याद रखेंगे आप लोग, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा निर्मित डेल्टा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पीएससी में भी पूछा गया था एग्जाम में। ब्रह्म, सॉरी गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा निर्मित डेल्टा है, तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा निर्मित डेल्टा जो है ये सुंदरबन का डेल्टा है। कौन सा है? सुंदरबन का डेल्टा। तो सही आंसर हो जाएगा बी आपका। अब चलिए देखते हैं, ये पश्चिम बंगाल में है सुंदरबन का डेल्टा, और ये सुंदरबन डेल्टा का नामकरण कहाँ से किया गया? तो सुंदरी वृक्ष के नाम से ये सुंदरबन का नाम, सुंदरबन डेल्टा का नामकरण किया गया। तो ये याद रखना है आपका, आपको ये कहीं से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, स्वतंत्र भारत की बहुत प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी है? तो स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी है? तो सही आंसर इसका दामोदर घाटी परियोजना, आप सभी जानते हैं दामोदर घाटी परियोजना, ये स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है। अब चलिए देखते हैं, ये जो टिहरी बांध दिया है ये कहाँ है? उत्तराखंड में है, भागीरथी और भिलंगना नदी पर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, आर्चर शब्द किस खेल से संबंधित है? देखिए इसी तरह से क्वेश्चन कुछ पूछा जाता है जिसे हमको पता नहीं रहता, बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे इन क्वेश्चन को, आ, क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से ये हमारे द्वारा छाटा गया है और इसे जो है आपके सामने इसलिए अभ्यास के लिए दिया गया है ताकि आप अभ्यास करिए, आने वाले एग्जाम में आपके बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। अगर स्टेट या सेंट्रल लेवल का कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए देखते हैं, क्योंकि ये जीके है। अब चलिए देखते हैं ये किससे संबंधित है आर्चर शब्द। तो सही आंसर है आपका तीरंदाजी से संबंधित है आर्चर शब्द। अब देखिए तीरंदाजी में और क्या क्या शब्द का प्रयोग करते हैं। एंकर, क्या करते हैं? एंकर, बो, और जो है क्रिस्टल, इस तरह से उपयोग करते हैं शब्दों का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर इसका आंसर दीजिएगा। राष्ट्रीय गान गायन का समय है, तो राष्ट्रीय गान गायन का समय कितना है? छप्पन सेकेंड, पैंसठ सेकेंड, बावन सेकेंड, बीस सेकेंड। देखिए ये जो इसका सही आंसर होगा, इसका आंसर आप जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर दीजिएगा। और दोस्तों बता दूं मैं, चैनल छोड़ने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। जैसे जैसे आपका एग्जाम आते जाएगा वैसे वैसे हम लोग वैसे वैसे जो है तैयारी आपका कराया जाएगा, आपको कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। धन्यवाद।